अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस एंड टेस्टी बनने वाली मिठाई, जो बहुत ही झटपट से और आसान तरीके से बनाकर रेडी करेंगे फ्रेंड्स और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से subscribe कर लीजिए। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पर parwal ले लिया है। यहाँ पर मैंने दस से बारह parwal ले लिया है। तो देखिए, हम उसको इस तरीके से छील लेंगे, जिससे हम आलू छीलते हैं उसी तरीके से हम यहाँ पर छील लेंगे। अब देखिए, यहाँ पर मैंने एक parwal को अच्छे से छील कर रेडी कर लिया है। अब इसके ऊपर वाला और नीचे वाला जो होता है पोर्शन, उसको हम इस तरीके से कट कर लेंगे थोड़ा थोड़ा सा, और इसके बीच में एक कट लगा लेंगे। तो याद रखिए फ्रेंड्स, नीचे तक हमें कट नहीं लगाना है इसको, सिर्फ ऊपर के हिस्से में कट लगा लेंगे। और एक चम्मच लेकर चम्मच के पिछले हिस्से से देखिए इस तरीके से हम इसके अंदर जो बीज होते हैं वो बीज को हम निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे बीज अच्छे से इस तरीके से निकल जाएंगे और आसानी से भी निकल जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे बीज को निकाल लिया है। अब दूसरे भी हम इसी तरीके से छील कर इसके सारे बीज को निकाल कर रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से बनकर रेडी हो जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे छील कर parwal को इस तरीके से उसके बीज निकाल लिए हैं और एक बाउल में यहाँ पर पानी ले लिया है मैंने। इसमें ये सारे parwal को डाल लेंगे और अच्छे से धो लेंगे। तो तीन से चार बार हम इसको अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, नेक्स्ट मैंने गैस पर एक बर्तन में पानी रख लिया है। पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अब जो हमने parwal को धो लिया था वो parwal सारे हम इसमें पानी में डालेंगे, गर्म पानी में, और इस इसमें अच्छे से पकने देंगे इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम इसको बीच बीच में इस तरीके से मिक्स करते हुए पका लेंगे। तो देखिए अच्छे से बॉईल आ गया है इसमें। अब देखिए हम इसको इस तरीके से मिक्स करते हुए पका लेंगे ताकि अच्छे से parwal सारे पानी में डूब जाए और अच्छे से बॉईल हो जाए। तो तकरीबन यहाँ पर हम इसको पका लेंगे फ्रेंड्स। पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसको बॉईल कर लिया था। तो यहाँ पर देख सकते हैं parwal हमारे अच्छे से बॉईल हो गए हैं और अच्छे से गल भी गए हैं यहाँ पर। तो इस समय क्या करेंगे, हम फ्लेम को बंद कर लेंगे और इसको गैस से निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसको गैस से मैंने निकाल लिया है। अब एक बाउल में यहाँ पर मैंने पानी ले लिया है जिसमें हमें डाल लेना है। यहाँ पर ग्रीन फूड कलर डाल रही हूँ मैं, जिस जिसमें एक अच्छा सा कलर आ जाएगा parwal में, इसीलिए मैं ये डाल रही हूँ, लेकिन ऑप्शनल है, लेकिन इससे एक बहुत अच्छा सा ग्रीन कलर आ जाएगा इसमें। तो देखिए जो parwal को हमने निकाल लिया था गैस से, वो पानी में से निकालते जाएंगे और ये पानी में डाल लेंगे हम हमारे ग्रीन वाले पानी में। ये सारे parwal को हमने डाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे parwal को अच्छे से इसमें डाल लिया है। अब हम इसको ढककर रख देंगे इसी तरीके से दस मिनट के लिए, ताकि इसमें एक अच्छा सा कलर आ जाएगा। इस तरीके से इसको दस मिनट छोड़ने से, तो ढककर इसको दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम हमारी चाशनी रेडी करेंगे। तो देखिए गैस पर मैंने एक सॉस पैन रख लिया है जिसमें हम डाल लेंगे एक कप शक्कर डाल लेंगे। अब एक कप शक्कर डालने के बाद आधा कप देखिए मैंने यहाँ पर पानी ले लिया है। तो जिस कप से मैंने शक्कर ली थी उसी कप से आधा कप पानी डाल लेंगे और गैस को ऑन कर लेंगे। अब यहाँ पर हम इसकी चाशनी बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए मीडियम टू लो फ्लेम पर मैंने इसको पका लिया है। यहाँ पर चाशनी हमारी बहुत अच्छे से पक रही है। तो देखिए मैं आपको चेक कराऊंगी ये किस तरीके की चाशनी होनी चाहिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस तरीके से चिपचिपी तो देख सकते हैं आप, तार बन रहा है लेकिन पूरा नहीं बन रहा है। तो इस तरीके की चाशनी हमें चाहिए। तो यहाँ पर अच्छे से चाशनी ये पक रही है, फ्लेम को लो कर लिया है मैंने। अब यहाँ पर देखिए दस मिनट हो गए हैं parwal हमारे, आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है इसमें। तो अब ये सारे पानी में से निकाल लेंगे, हम इसको प्लेट में रख लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर लो फ्लेम पर मैंने चाशनी को पका रही थी, तो यहाँ पर चाशनी अच्छे से पक रही है। अब इस समय क्या करेंगे हम, जो parwal को हमने पानी में से निकाल लिया था वो सारे parwal को हमने इसमें डाल लेना है सॉस पैन में। तो देखिए सारे parwal को मैंने चाशनी में डाल लिया है अच्छे से, इसको मिक्स कर लेंगे और इसको लो फ्लेम पर पकने देंगे। तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए हम पका लेंगे इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, बीच बीच में हम इसको मिक्स करते रहेंगे। तो यहाँ पर मीडियम टू लो फ्लेम पर मैंने parwal को चाशनी में बहुत अच्छे से पका लिया है। तो देखिए दो से तीन मिनट के बाद ये अच्छे से पकने के बाद हमारे parwal अच्छे से चाशनी में पक गए हैं। तो अब यहाँ पर फ्लेम को बंद कर लेंगे, उसको गैस से निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। तो तब तक देखिए यहाँ पर फ्रेंड्स हम इसकी फीलिंग को रेडी कर लेंगे। अब यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ ग्राम khoya ले लिया है, जो फ्रेश वाला khoya है वो ले लिया है बाउल में मैंने, और इसमें एक चम्मच milk powder डाल लिया है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे सिर्फ khoya ले सकते हैं। अब इसमें एक चम्मच मैंने यहाँ पर चीनी का पाउडर डाल लिया है और थोड़े से बारीक कटे हुए badam डाल दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने फीके वाले खोए का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, तो इसमें इसलिए मैंने एक चम्मच चीनी का पाउडर डाल लिया है। तो ये सारी चीज़ों को देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसका एक अच्छा सा इसका एक फीलिंग बना ली है मैंने। तो चलिए देखिए यहाँ पर हमारे parwal भी बहुत अच्छे से ठंडे हो गए हैं चाशनी में पकने के बाद। इसको निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। तो देखिए ये सारे parwal को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है यहाँ पर। अब देखिए जो हमने यहाँ पर खोए की फीलिंग रेडी कर ली थी, तो हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा khoya इस तरीके से लेते जाएंगे और इसके बीच में फिल करते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने अच्छे से इसमें फिल कर लिया है। तो यहाँ पर कितनी फीलिंग लगेगी, हमें कितना khoya लगेगा, अपने हिसाब से हम इसमें फिल कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें फिल कर लिया है सारा khoya अच्छे से, जितना आएगा उतना ही मैंने इसमें फिल कर लिया। तो इसके बीच में मैंने एक चेरी रख ली है और साइड्स में थोड़े से पिस्ते रख लिए हैं दो। तो अपने हिसाब से इसके ऊपर आप चेरी पिस्ता कुछ भी रख सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर बिल्कुल ऑप्शनल है। तो देखिए दूसरा भी हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखा आपने फ्रेंड्स कितना झटपट और आसान तरीके से हमने ये मिठाई बनाकर रेडी कर ली है। तो देख सकते हैं कितना ये, और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बना था फ्रेंड्स। तो सारे हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी मिठाई बनकर रेडी है, सारे बनाकर मैंने रेडी कर लिया इस तरीके से। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बना था फ्रेंड्स और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बना था। आपने देखा कितने आसान तरीके से और कम खर्चे में हमने इसको बनाकर रेडी कर लिया है। तो आप भी ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स इस तरीके से और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड्स अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द इसी तरह की कोई आसान और मज़ेदार रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।